तो हेलो साथियों नमस्कार स्वागत थे आपका अपने चैनल सक्सेज जंक्सन एक कदम सफलता की और में मेरा नाम है अतुल सुकला और हम लेकर के आगाए हैं आपके लिए महत्तपून अपडेट मजद प्रदेश आतती सिचक भरती की जोईनिंग मेरे भाई सुरू हो चुक कैसे अप्रूब कर रहे हैं और कैसे मिल रहा है रिफरेंस कोड जिसके लिए बहुत सारे अतिति सिचक परेशान हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे की मदब प्रदेश में होने वाली सभी भरती परिशाओं की जानकारी सही समय पर आप तक पहुंच सके और चलिए एक-एक पूरी प्रोसेज बताते हैं जो लोग ये सोच करके बैटे हैं कि भाई जोइनिंग नहीं हो रही है रिफरेंस कोड नहीं मिल रहा है अभी तो पोर्टल अपडेटे ही हो रहा है आपनको परेशान होने के आउशकता नहीं है तो मे दोस्तों को भी बताते रही है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए देखिए अब आपको बताने वाले हैं किस तरह से जोइनिंग हो रही है किस तरह से जोइनिंग दे रहे हैं जो साला प्रभारी है वो देखिए जब साला प्रभारी के पास में साला प्रभारी को द रहे हैं लोगिन करने के बाद में जैसे ही वो लोगिन करते हैं उसके बाद में वो पहुंचते हैं अतिती सिच्छक योइनिंग वाले जो आपका ऑप्सन रहता है वहाँ पर लिखा रहता है अतिती सिच्छक योइनिंग सत्यापन यह केवल और केवल जो आपके साला प्रभा देखिए तो यहाँ पर उनके पास में आपका नाम पहुंच जाएगा ठीक है देखिए तो यहाँ पर Felix सैपन करने के लिए यक्या को सालापरभारी है उसाला प्रभारी यहाँ पर यहाँ पहलें जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे online सत्यापन के लिए तो online सत्यापन में जब click करते हैं तो उनके सामने इस तरह का interface खुल करके आ जाएगा जिसमें लिखा रहाएगा आवश्चक सूचना मैं प्रमारित करता हूँ की पदरिक्त है अगर पदरिक्त होगा तो यहाँ पर approve कर देंगे यहाँ जिस पद के लिए आवेदन आया है वो पदरिक्त है अगर मैं प्रमारित करता हूँ पदरिक्त नहीं है अगर पदरिक्त नहीं होगा तो वो यहाँ से reject कर देंगे दोनों option साला परफारी को मिल रहा है approve का और reject का ठीक है पदरिक्त होगा तो वो आपके online application को accept करते हुए approve कर देंगे नहीं तो वो reject कर देंगे ठीक है माल लीजीए वहाँ पर उन्होंने approve कर दिया हाँ पदरिक्त है उसके बाद में क्या करेंगे view joining request देखेंगे माल लीजीए दो पद यहाँ पर रिक्त है या फिर एक पद रिक्त है माल लीजीए एक पद रिक्त है तो वो क्या करेंगे कि उन्होंने यहाँ पर approve किया उसके बाद में यह जो स्कूल का नाम है डाइस कोट दिया हुआ है इस स्कूल के यह जो साला परभारी है जिनकी ID से जिन्होंने अपना बताया है ठीक है तो यहाँ पर वो क्या करेंगे view joining process वो यह देखेंगे कि हमारे पास में एक पद के लिए कितने आवेदन आए हैं तो view joining process पर वो क्लिक करेंगे जैसे वो क्लिक करेंगे उस तरह जग क्लिक करते ही उनके सामने कुछ इस तरह से लोगों के नाम आ जाएंगे जिनका एप्रू जिन लोगों ने आवेदन किया है online ठीक है यानि कि आवेदन भी online हो रहे है एप्रूबेंस भी मिल रहा है और joining भी हो रही है ठीक है इस तरह से इनके सामने 12 नाम आ जाएंगे अब ये सारे नाम एक तरफ से दिखने लगेंगे जिसमें इनका नाम दिया रहेगा जिन लोगों ने आवेदन किया है उनके गेश्ट का नाम मतलब गेश्ट का नाम दिया रहेगा स्कूल में किस स्कूल में आवेदन किया है ठीक है उसके बाद में कौन से बर्ग के लिए अवेदन किया है मोबाइल नंबर दिया रहेगा गेस्ट टीचर का वेकेंसी टाइप दी रहेगी तो गेस्ट फॉम वेकेंसी है ठीक है वेरिफिकेशन टाइप दिया रहेगा जो है आवेदन आये हुएं इस स्कूल में तो मैक्सिमम दो सो पचास करेक्टर में दो सो पचास सब्दों में इनको बताना होगा कि आपने किसी को क्यों एप्रूब किया है और क्यों रिजिक्ट किया है ठीक है तो माली जी इन्होंने पहला जो विद्यार्ती है इस साल का इनके पास में अनवाव है इस वजह से हम इनको स्लिट कर रहे है स्कूर कार्ड में इनके जो अंक है वो बाकी के पांच या चार लोगों से अच्छे है इस वजह से हम इनको स्लिट कर रहे है कहेंगे चलो ठीक है यहाँ पर सब्मिट कर देंगे अब यहाँ पर जब इन लोगों को reject करेंगे तो ये भी बताना पड़ेगा 250 सब्दों में कि इन लोगों को reject क्यों कर रहे हैं तो माली जी इनको reject किया जाता है इन महासाय को reject किया जाता है यहाँ पर select करेंगे reject का उपसरा आजागा reject कर देंगे फिर यहाँ पर वो लिकर के ब इसलिए हम incorporate कर रहे हैं यह सब region बताना पड़ेगा ऐसा नहीं कि कुछ भी अपना जिसको मन चाहा अप्रूब कर दिया जिसको मन चाहा अटा दिया ऐसा नहीं कर पाएंगे ठीक है पूरा region देना पड़ेगा और जैसे ही यह लोग यहां पर submit करेंगे यह submit बटन पर जैसे click करे करेंगे वैसे ही साला प्रभारी की ID पर जो साला प्रभारी है जिन्होंने यह मतलब कि submit किया है submit करते ही इस पहले बिद्यार्थी के नाम का reference code साला प्रभारी के mobile नंबर साला प्रभारी के Gmail ID है इस पर reference code आ जाएगा और यहां से उपर से उनकी पास में जो है reference code सो होने लग आएगा तो यह आपके mobile नंबर पर phone करेंगे कि भाई दोको आपको select कर लिया गया है आप अपना आवेदन लेकर के आ जाईए आप जैसे ही आप अपना आवेदन लेकर के पहुंचेंगे वहां पर यह sign wine करेंगे उसके बाद में यहां पर reference code का option दिया रहेगा जो इनके mobile न पर फिर से login ID से password से login करेगा login करने के बाद में उस approval जो उनको मिला है उसको ले जाकरके upload कर देगा guest teacher portal पर और वहां पर उनको joining की date मिल जाएगी upload करते ही approve हो जाएंगे संकुल के इन से और वहां पर joining की date मिल जाएगी आपको 20 अगस्त से आपको पढ़ाने जाना है और इस school म आपकी joining हुई है आपको congratulations इस तरह से सारी प्रक्रिया आपकी चलने वाली है तो जो लोग यहां पर परशान हो रहे थे reference code को ले करके आपके पास में reference code नहीं आएगा साला प्रभारी की पास में आएगा साला प्रभारी अपनी ID से जब login करेगा उसके पास में ही reference code आएगा और आपको साला प्रभारी के दोरा reference code दिया जाएगा आपको बस इतना करना है अपना form भरिए form निकालिए और जो form निकल करके आ जाए उसको ले जा करके आपको साला प्रभारी के पास में पहुचना है वहां पर वो पहले से ही आपको approve करके रखे होंगे कि हाँ आप approve हो ग नहीं reject मतलब reject एक ही विद्ध्याले में आपने आवेदन किया है वहां से reject मतलब आप reject हो चुके हैं ठीक है इसके बाद में जो school बचेंगे वहां पर वेकेंसी खाली बचेंगी उन वेकेंसियों पर ये लोग आवेदन नहीं कर पाएंगे पुराने वाले वहां पर केवल के reference code दिये जाएगा वो reference code ला करके नए वाले जो reference code है उसको guest teacher portal पर upload करेंगे वहां से उनको joining date मिल जाएगी और जा करके वो school में joining कर लेंगे तो नए और पुराने दोनों लोगों की process हमने बता दी है नए वालों को थोड़ा सा इंत्यार करना पड़ेगा भी और पुराने व faculty वारा जो portal है वहां पर जाकर कि आप खुद भी पता कर सकते हैं ठीक है चली यह वीडियो आपको अगर जड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दीजेगा share कर दीजेगा सारी information हमने आपको बता दी है और अपने दोस्तों तक share कर देना नीचे टेलिग्राम चै कर दिये हैं और NCRT के notes जो है social science वालों के लिए वो भी free or cost हमने upload कर दिये हैं सकसे junction live के नाम से आप सर्च भी कर सकते हैं टेलिग्राम पर जाकर के और document section में जाकर के सारे document या फिस सारी PDF आप free में download कर सकते है ठीक है चलिए आगे जैसे हमें कोई नई सूचना मिलेगी हम तक के लिए नमस्कार धन्यवाद